जो उपचुनाओ थे जिन राज्यों में, मजेदार था उत्तर परदेश, लग रहा था अखलेश बाजी मारने के लिए लराई लर रहे हैं, लेकिन वहां भी पिछड़ गए, राजस्थान में भी कांग्रेस पिछड़ गई, और महराष्ट में एंडिये को जो दो तिहाई से उपर आया है, ये दिखा रहा है कि बड़ बोलापन में उद्धव ठाकरे को तो संजे राउत खा गए, और उद्धव ठाकरे को नकार दिया महराष्ट की जनता की असली सिर्व सेना कौन है, पबार को भी नकार दिया, आज बीजेपी का श्ट्राइक रेट लगभग 87-88 परसेंट गया है, अगर पूरे देश का सीटों का चुनाव देखेंगे, तो भी बीजेपी को 60 परसेंट से उपर सीट आया है, और सभाविक है, जारखंड में जो आया है रिजेट उसको हम कभूलते हैं, शिकारते हैं, लोगतंत्र की यही खासियत है, लेकिन बिहार में लालु जादब का थोपरा साफ कर दिया बिहार की जनताने उपचुनाओं में, यूपी और बिहार में ये तेज़स्वी जादब, लालु जादब, अखलिश जादब का थोपरा साफ. संजय राउट का एक्वियान आया है कि हम महाराष्ट में जो परिनौम आये हैं उसे स्विकारते नहीं है गलत हुआ है उतों आईगा ही मिठा मिठा घट घट तीता तीता थू थू जब ज़ारखंड में जीत जाए तो बड़ा अच्छा इनके फेबर में आ जाए तब इबियम ठीक है अड़े जनता न नकार दिया और खास करके संजय राउट जैसे बड़बोले पन के कारण उधव ठाकरे सहित मा अगारी का नास हुआ कॉंडरेस में जारकर में कहा बीजेपी पीछे रही है जो कि हार सामना करना पर रहा है अभी तो रिजर्टाً ही रहा है अंतिम जब होगा पाटी नतुरित क्या फाइनल-डिजर्ट आता है अभी कोई दिर, हजार से कोई सौ से तो उस ढदंसे डिजर्ट जब तक फाइनल आता है तब तक हम ट्रेल और आगे पीछे भी लड़ाई लगाई हारने के बाद विपक्ष जो है इबियम पर सवाल उठाते रहते हैं इस वार मांगडवंदन जो है जारकन में चुनाव जीत गई तो सुरू से रहा कांगरे स्तिलागना में जीत गई बल्ले बल्ले हिमाचल म लेकिन अगर महाराष्ट में चुनाव हार गए तो इबियम पर सवाल ये पुराना कल ही मुझे लग गया था दिखविजय सिंग के ब्यान से कि उन लोगों ने हार स्विकार करने परसांद की सोर को लेकर के क्या कहेंगे जो इस वार चुनाव में उप चुनाव में उतरे है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें आप मिलियो प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरुसे के लिए बहुत धनिवाद